Hello friends, welcome back to my channel Divya Help Kitchen. तो आज मैं आपको एक ऐसी रेसिपी बताऊंगी जिससे आपका वज़न बहुत ही आसान तरीके से कम हो जाएगा। तो इस रेसिपी को आपने ट्राई कर लिया ना तो आप अपना सात से आठ दिन में केवल चार से पाँच किलो वज़न कम कर सकते हो। ये बहुत ही आसान रेसिपी होने वाली है। इसको आपने ट्राई कर लिया ना तो बहुत ही ईजी तरीके से आप अपना fatloss कर सकते हो और fat बिल्कुल कम हो जाएगा आपकी बॉडी में से। और इसको बिल-, बिल्कुल आप सात से आठ दिन में ट्राई करोगे ना तभी आपको रिजल्ट देखने के लिए मिल जाएंगे। ये रेसिपी बहुत ही इफेक्टिव है और आपकी बॉडी में जितनी बीमारी होती है ना वो भी कम करेगी और साथ साथ में वज़न भी कम करने के लिए बहुत ही ज़्यादा काम में आएगी। तो इस रेसिपी को मैं बता देती हूँ, जो एटीन प्लस लोग हैं वही कंज्यूम कर सकते हैं, वही खा सकते हैं। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा अगर आप एटीन प्लस हैं तो। तो इस तरीके से आपने एक बार ही ट्राई कर लिया ना तो आपका weightloss पक्का होगा। तो इस तरीके से सबसे पहले बनाने के लिए आप देख सकते हो, सबसे पहले मैंने अजवाइन ले लिया और गुड़ ले लिया है। जो अजवाइन होती है ना हमारी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छी होती है और इसको ना अभी सर्दियों टाइम लेते भी हैं कुछ लोग, क्योंकि ये है ना हमारी बॉडी की को गर्म गर्मी पहुंचाती है और ये थोड़ी सी तासीर में गर्म होती है जो अजवाइन है वो, और ये वज़न कम करने में भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। और साथ साथ में मैंने गुड़ ले लिया है। गुड़ हमारी जो बॉडी होती है ना उसमें बहुत ही अच्छा काम करता है, सभी बीमारियों को ख़त्म करता है और जो खून होता है ना उसको भी साफ़ करता है ये जो गुड़ है वो। और अजवाइन और गुड़ का आपने इस तरीके से यूज़ कर लिया ना तो इस रेसिपी को आपने ट्राई कर लिया ना तो मैं आपको गारंटी दिलवा रही हूँ आपका weightloss होगा और साथ साथ में बहुत सारी बीमारियाँ भी ख़त्म हो जाएंगी। और साथ साथ में अभी ग-, अभी ठंडियाँ चल रही है तो इस रेसिपी को आप ले सकते हो। गर्मियों में थोड़ा सा आप अजवाइन का यूज़ कम करिए क्योंकि इसकी जो तासीर होती है ना गर्म होती है, बट सर्दियों में आप इसको यूज़ भी करोगे ना तो बिल्कुल भी आपको ठंडी नहीं लगेगी। तो एक बार इस तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी वे में आप इस weightloss की रेसिपी को ट्राई कर सकते हो। और अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी मेरी वीडियोज़ होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपके पास आएंगे। तो ये मैंने इस तरीके से तवा ले लिया है। तो तवा ना आपको बिल्कुल जो लोहे वाला होता है ना तवा वो ले लेना है। तो सबसे पहले तो इसमें अजवाइन सेक लेंगे हम। तो अजवाइन को ना मैंने इस तरीके से दो से ढाई मिनट के लिए सेक लिया, बिल्कुल लो फ्लेम पे मैंने आप देख सकते हो सेक लिया। और अब इसका गैस का फ्लेम भी मैंने बंद कर दिया है। तो इस तरीके से ना आपको बहुत ही आसान तरीके से सबसे पहले तो अजवाइन सेक लेना और उसके बाद ये मैंने जो अदरक कूटने वाली होती है ना वो मैंने लिया है। तो इसमें ना हम कूट लेंगे इसको, जो अजवाइन है उसको। और इस रेसिपी को एटीन प्लस लोग कंज्यूम कर सकते हैं। तो आप ना अगर एटीन प्लस हो तो इस तरीके से इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपका वज़न बहुत ही आसान तरीके से कम हो जाएगा। और आप इसको डेली यूज़ करोगे तो बहुत ही अच्छा होगा। ये मैंने आप देख सकते हो काली मिर्च ली है और ये दालचीनी ली है। दालचीनी भी वज़न कम करने में अच्छी होती है और काली मिर्च हमारी आंखों के लिए भी अच्छी होती है। तो इस तरीके से इस रेसिपी को आपने सर्दियों में ट्राई कर लिया ना तो बहुत सारी बीमारियां कम होने वाली हैं, आपको सर्दी नहीं लगने वाली है। बिल्कुल खांसी ज़ुकाम में भी आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हो। गरम गरम में मैं इसको कूट रही हूँ ताकि अच्छी तरीके से जो इसके अंदर जो भी मसाले और भी डाले ना, दालचीनी और काली मिर्च, वो भी मिक्स हो जाएँ।
तो इस तरीके से इसको अच्छी तरीके से कूट लेना है। तो बिल्कुल बारीक कूट लेंगे, जितना आपसे इस तरीके से आप देख सकते हो इसको कूट रहे हो ना उतना आपको कूट लेना है। तो इसका पाउडर फॉर्म बना लेना है, थोड़ा सा दरदरा पाउडर। मिक्सी जार में मैंने इसलिए नहीं पीसा क्योंकि वो बिल्कुल पाउडर, फाइन पाउडर बना देता है, बट आपको थोड़ा सा दरदरा पाउडर बनाना है इसका। तो इस तरीके से ना इसको बहुत ही आसान तरीके से आप इसका पाउडर बना सकते हो। और इस रेसिपी को आपने ट्राई कर लिया ना तो बहुत सारी बीमारियाँ भी कम होंगी आपकी। और जो अजवाइन है ना हमारी बॉडी के लिए बहुत ही हेल्दी होती है और साथ साथ में ये ना वज़न कम करने में भी बहुत ही अच्छा सोर्स मानी जाती है। तो इस तरीके से ना मैंने इसको अच्छी तरीके से आप देख सकते हो पाउडर फॉर्म में कर लिया है। तो अभी जो गुड़ है ना उसका भी हम देख लेते हैं। तो इस तरीके से सबसे पहले तो आपको पाउडर फॉर्म में कर लेना है और जो गुड़ है ना अब उसको मेल्ट कर लेंगे हम। तो ये मैंने फिर से वही तवा ले लिया और फिर ना गुड़ को मैंने थोड़ा सा चाकू से काट लिया था छोटे छोटे पीसेस में और इस तरीके से ना इसमें डाल दिया है तवे के ऊपर। तो गैस का फ्लेम मीडियम है, तो अब इसका ना चाशनी बना के तैयार कर लेना है। तो आपको पानी नहीं डालना है, बिना पानी डाले इसकी चाशनी बना के तैयार करनी है। चाशनी वैसे बनानी तो क्या है, बस इसको मेल्ट करना है आपको अच्छी तरीके से। तो इस तरीके से अच्छी तरीके से इसको चलाते रहेंगे क्योंकि ये ना लोहे का तवा है, लोहे के तवे में जल्दी चीज़ें लगने का डर रहता है, इसीलिए ना मैं इस तरीके से इसको चला रही हूँ। तो गुड़ को अच्छी तरीके से मेल्ट करवा लेना आपको। तो इस तरीके से ना आपको मैश भी करते रहना है ताकि जल्दी मेल्ट हो जाए और नीचे से लगे नहीं गुड़। और गुड़ ना आपको सर्दियों में खाना ही चाहिए क्योंकि ये बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा होता है, खून साफ़ करता है, खून को पतला भी करने में हेल्प करता है। तो इस तरीके से ना ये देख सकते हो अच्छे तरीके से ना मैंने इसको मेल्ट करवा लिया बिना इसमें पानी वानी डाले। तो अभी इसमें जो पाउडर मैंने बनाया था ना अजवाइन का, वो भी डाल देंगे। और आप चाहो तो इस टाइम ना जीरे को सेक कर भी डाल सकते हो आप पाउडर बना के, क्योंकि ज़ीरा भी Weightloss के लिए बहुत ही हेल्प आता है। बट जीरे के मैंने आपको अनदर video दे दिया, अलग video दे दिया, तो आप उसमें भी जाके देख सकते हो और भी Weightloss की रेसिपीज़। तो इस तरीके से ना अब इसमें हम डालेंगे सीधा नमक। सीधा नमक ना हमारे जो गले में खराश होती है ना उसको ख़त्म करने में, जो बलगम होता है वो जमा हुआ कफ होता है उसको भी ख़त्म करने में बहुत ही हेल्प करता है। और बिल्कुल आपका जो गला है ना, अगर आपके खांसी ज़ुकाम है तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। आपका ना ये एक दो दिन में ही असर दिखाना स्टार्ट हो जाएगा। अगर आपको कैसी भी खांसी ज़ुकाम है तो इस रेसिपी को आप ट्राई कर सकते हो। और अगर आप थायराइड के पेशेंट हैं तो आप ना अपने डॉक्टर से एक बार सलाह लेके इसको ले सकते हो। तो इस तरीके से ना ये देख सकते हैं मैंने अच्छी तरीके से ना इसको प्लेट में ट्रांसफ़र कर दिया। तो थोड़ा सा ठंडा होने के बाद ना हम इसकी गोलियाँ बना के तैयार करेंगे। तो थोड़ा ठंडा हो चुका है, देख सकते हो ये ना जमना स्टार्ट हो चुका है, ऊपर से इसका कलर चेंज हो चुका है। पहले शाइनिंग आ रही थी, अभी बिल्कुल जमने जैसे इसकी कंसिस्टेंसी आ चुकी है। तो गरम गरम में ना थोड़ा ये थोड़ा सा ठंडा हुआ है, तो गरम गरम में ना अब इसकी इस तरीके से गोलियाँ बना के तैयार कर लेंगे। तो इन गोलियों को आप बना के ट्राई कर सकते हो। इससे ना अगर आप वज़न नहीं कर, वज़न कम नहीं करना चाहते हो, वैसे आप इनको ट्राई करना चाहते हो, कोई बीमारी हो गई है, खांसी ज़ुकाम हो गई, तब भी आप इसको ट्राई कर सकते हो। Weightloss के लिए तो बहुत ही अच्छी रेसिपी है ये। और साथ साथ में आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, सुबह आपको खाली पेट ये गोली लेनी है गर्म पानी के साथ।
तो इस तरीके से ना आप ये देख सकते हो, बहुत ही आसान तरीके से मैंने इस तरीके से इसकी गोली बना के तैयार कर लिया। आप इसको बॉल्स बोल सकते हो। तो छोटी छोटी आपको इस तरीके से बना के तैयार कर लेनी है। तासीर अजवाइन की थोड़ी गर्म होती है, इसीलिए आपको ना थोड़ा सा इसको मेडिसिन के रूप में ही लेना है। तो अब ये मैंने ना थोड़ा सा आप देख सकते हो जो सीधा नमक होता है ना वो लिया है। सीधा नमक मैंने इसलिए लिया है क्योंकि ये गरारे करवाने के लिए बहुत ही अच्छा हेल्प में आता है। तो इस तरीके से सीधे नमक में डाल देंगे इसको और अच्छी तरीके से इस तरीके से कोट कर लेना है इसके ऊपर सीधा नमक। और सीधा नमक वज़न कम करने के लिए भी हेल्प में होता है। नमक आपको नॉर्मली वाला नहीं यूज़ करना है, सीधा नमक ही यूज़ करना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। ज़्यादा आपको इसमें ऊपर से नमक नहीं लगाना है क्योंकि इससे फिर टेस्ट ना थोड़ा सा सोर हो जाएगा, थोड़ा सा खारा हो जाएगा, इसीलिए थोड़ा थोड़ा लगाएंगे हम। और फिर इसको ना अब हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। किसी भी एयर टाइट कंटेनर में आप इसको रख सकते हो, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा दो से तीन महीने के लिए। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो गर्म पानी के साथ आप इसको ले सकते हो। तो आपको दिन में एक लेनी है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, थैंक.